नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का। दोस्तों, सीईटी भर्ती से संबंधित सीएम साहब ने साफ कह दिया, दो महीने का टाइम दिया, जो कहा वो वादा निभाया। क्या नहीं अपडेट, कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से ज़रूर देखें। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। तो देख लेते हैं क्या नई अपडेट आई है। सबसे पहले तो आप ये न्यूज़ देखिए रिजल्ट से संबंधित। जल्द ही पच्चीस हज़ार युवाओं के रिजल्ट निकल जाएंगे। नायब सैनी शपथ से पहले रिजल्ट जारी, रिजल्ट निकलेगा, ज्वाइनिंग होती रहेगी। मेडिकल बारह और तेरह अक्टूबर को होगा। आपका रिजल्ट है वो पूरे पूरे चांस है आज आने के। कल भी बोला जा रहा था लेकिन नहीं निकल पाया, तो उसका रीज़न भी इसमें दे रखा है, मैं आपको दिखाऊंगा। और मेडिकल है वो बारह और तेरह अक्टूबर को हो जाएगा, ये बताया गया, यानी कि आजकल में मेडिकल भी हो जाएगा। लेकिन इसके साथ टाइम क्या दिया गया है, अगले दो महीने तक आप मेडिकल कभी भी जमा करवा सकते हैं। अब की बार ये टाइम दे दिया, मेडिकल का टाइम अगले दो महीने तक का दे दिया है। और पच्चीस हज़ार के रिजल्ट के बारे में देख लीजिए क्या है। यहाँ पे तो दैनिक सवेरा ने ये छापी है कि चुनाव आयोग ने चुनाव प्रक्रिया पर रोक, चुनाव प्रक्रिया तक रोक लगा रखी थी रिजल्ट की, लेकिन अब दो दिन निकल गए हैं, अभी तक रिजल्ट क्यों नहीं निकला है। तो यहाँ पे बताया गया है कि छोटी मोटी कोई भी कमी ना रह जाए, इसलिए बहुत बारीकी से अच्छे से चेक करने में टाइम लग रहा है, ये चेयरमैन हिम्मत सिंह जी ने बोला है। तो रिजल्ट है वो बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा, उन्होंने यही आश्वासन दिया है। और मेडिकल बोर्ड गठित करने के निर्देश बारह और तेरह अक्टूबर को मेडिकल होगा। ये जो है हरियाणा स्वास्थ्य विभाग को ये लेटर लिखा गया है और उनको बोला गया है कि बारह और तेरह को मेडिकल होने वाला है। बाकी आपको पता है लगभग कैंडिडेट बारह और तेरह को बारह तेरह चौदह या पंद्रह को करवा ही लेंगे। जैसे ही रिजल्ट आ जाता है उसके तुरंत बाद एक दो दिन के अंदर अंदर सीएम साहब शपथ ले लेंगे। यानी कि ऐसा नहीं है कि ज्वाइनिंग तक वेट की जाएगी, ज्वाइनिंग के लिए लेटर जारी हो जाएंगे, बाद में ज्वाइनिंग होती रहेगी और आपके मेडिकल जमा होते रहेंगे और सीएम साहब फिर शपथ ले लेंगे। यानी कि उन्होंने अपना जो वादा किया है वो वादा पूरा करते ही शपथ लेने की उनकी संभावना है। बाकी आप अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपनी वीडियो यहाँ तक देखिए, आपका बहुत बहुत।